वेलकम। तो देखिए, हम लोग का इंतज़ार हुआ अब ख़त्म, और क्लास नाइन से लेके बारह ट्वेल्थ के लिए जो JAC BOARD का हम लोग इंतज़ार कर रहे थे कि सिलेबस सिलेबस सिलेबस, उसका इंतज़ार हुआ ख़त्म, आ गया है अब सिलेबस। चलिए हम लोग देखते हैं, समझते हैं और एक एक करके आसान भाषा में हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास नाइन्थ का जो सिलेबस है उसके ऊपर हम लोग एक एक टॉपिक, एक एक पॉइंट हम लोग चर्चा करेंगे, समझ में क्या है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कैसे क्या है नहीं है, इसके ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आ गया है कि उच्च एवं उच्चतर माध्यमिक कक्षाओं नाइन से बारह के लिए सिलेबस है, क्लास नौ से बारह के लिए सिलेबस है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं कि ये जो दिया हुआ है आपका, ये सिर्फ इसी सेशन, इसी सत्र के लिए है, सत्र के लिए है कि बीस इक्कीस के लिए सिलेबस मान्य है। ऐसा नहीं कि आप ये आने वाले जो अगला सेशन होगा उसके लिए भी ये मान्य है, उसके लिए ये मान्य नहीं है। ये सिर्फ बीस इक्कीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस की जो बोर्ड है, जो बोर्ड परीक्षाएँ हैं, उनके लिए मान्य होगा। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे क्लास नाइन्थ का, ठीक है, नाइन्थ क्लास का सिलेबस हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पे आ गया है नवम क्लास का सिलेबस। तो सबसे पहले हम लोग शुरू होंगे हिंदी ये, ठीक है, हिंदी ये का जो यहाँ पे है उसको हम लोग देखेंगे। तो हिंदी ये में जो है कि पहला है प्रेमचंद्र, जो दो बेल की कथा है, उस चैप्टर को हम लोग को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है उसको देखना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपका पाठ संख्या, ठीक है, यहाँ पाठ का नाम दिया हुआ है और यहाँ पे सीमित पाठ्यक्रम हेतु चयनित पाठ का नाम, जो पाठ जो चयनित किया गया है उस पाठ का नाम लिखा रहेगा, या फिर उस चैप्टर को पढ़ना है या नहीं पढ़ना उस प्रकार में से हाँ या ना लिख के रख दिया जाएगा। अगर पढ़ना है तो उसमें हाँ लगेगा और नहीं पढ़ना है तो उसमें ना लगेगा, नहीं लगेगा, ठीक है। तो चलिए, और यहाँ पे कुछ ऐसा होता है कि कुछ टॉपिक को हटा दिया जाता है, जैसे मैं इस चैप्टर को लिया लेकिन इससे एक टॉपिक हटा दिया तो इस कॉलम में यहाँ पे भरा जाएगा, ठीक है। तो इस चैप्टर जो है यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, जो बुक हम लोग देख रहे हैं वो क्षितिज है, और क्षितिज का चैप्टर नंबर वन दो बैल की कथा, जिसको हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। फिर है कि आपका दूसरा लाहसा की ओर, लाहसा की ओर जो है इस चैप्टर को भी हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। और फिर यहाँ पे तीसरा है कि उपभोक्तावाद की संस्कृति, इसको हम लोग को नहीं पढ़ना है क्योंकि यहाँ पे नहीं लगा हुआ, तो इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। फिर है यहाँ पे कि सांवले सपने की याद, जाकिर हुसैन जो सांवले सपनों की याद है, इस अध्याय को हम लोगों को पढ़ना है क्योंकि इसमें लगा हुआ ठीक है, हाँ है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे है कि आपका चैप्टर नंबर पाँच, नाना साहेब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, इस अध्याय को हम लोग को पढ़ना है। फिर यहाँ पे चैप्टर नंबर छः जो है प्रेमचंद्र के फटे जूते, इसको हम लोगों को नहीं पढ़ना है। फिर सातवां है महादेवी वर्मा मेरे बचपन के दिन, इसको पढ़ना है आपको, ठीक है। फिर यहाँ पे है आठवां हजारी प्रसाद द्विवेदी एक कुत्ता और एक मैना, इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, ये इसको नहीं पढ़ना था। अब यहाँ पे पद्य जो है यहाँ पे इसमें से चैप्टर नंबर नाइन है कबीर सखियाँ, ठीक है, तो इसको पढ़ना है। और क्या इसमें क्या नहीं पढ़ना है, शब्द जो है इसको हम लोगों को नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पे लिख दिया है पॉइंट। और दसवां है वाक, ठीक है, इसको पढ़ना है। ग्यारहवां है सवैया, इसको नहीं पढ़ना है आप लोगों को। फिर आपको यहाँ पे है बारहवां जो है कैदी और कोकिला, इसको हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। <clears throat> आगे है यहाँ पे आपका कि ग्राम श्री, इसको नहीं पढ़ेंगे। फिर आपका आगे दिया हुआ है चंद्र गहन से लौटती बेर, इसको नहीं पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है, इसको नहीं पढ़ने वाले हैं। फिर आप यहाँ मेघा आए, इसको चर्चा करना और पढ़ना भी हम लोगों को है, इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और मॉडल पेपर आएगा तो उसमें तो ये आपका टोटल चीज़ बता दिया जाएगा कि कैसे क्या करना नहीं करना है। फिर आपका है सोलह में चंद्रकांत देव ताले का जो यमराज की दिशा, ये भी नहीं पढ़ेंगे हम लोग। फिर आपका राजेश जोशी बच्चे काम पर जा रहे हैं, इसको पढ़ना है, ठीक है। फिर आपका आगे है कृतिका जो बुक है, उस बुक कृतिका है उसमें से हम लोगों को क्या पढ़ना नहीं पढ़ना यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें से देखिए, इसमें दिया हुआ है कि फणीश्वर नाथ रेणु जो इस जल प्रलय में, इसको नहीं पढ़ेंगे, इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। ये भी है कि मेरे संग की औरतें हैं, ये भी नहीं पढ़ने वाले हैं। रीढ़ की हड्डी, इसको पढ़ना है आपको, ठीक है। माटी वाली, ये भी पढ़ना है आपको। और पांचवा नंबर में है कि आपका किस तरह आखिरकार मैं हिंदी में आया, ये नहीं पढ़ेंगे। मतलब कि कृतिका में आपको सिर्फ दो चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए आगे, अब हम लोग <clears throat> व्याकरण हम लोग देख लेंगे कि व्याकरण में क्या पढ़ना है और नहीं पढ़ना है। चलिए, व्याकरण में आपका दिया हुआ है शब्द निर्माण पढ़ेंगे, विशेषण, मुहावरे, पर्यायवाची शब्द, लिंग का विशेषण पर प्रभाव, ये भी पढ़ना है हम लोगों को। वचन का विशेष विशेषण पर प्रभाव, ये भी पढ़ना है, ठीक है। परसर्ग, न का क्रिया पर प्रभाव, ये नहीं हम लोग पढ़ेंगे, इसको हम लोग को नहीं पढ़ना है, ठीक है। आठवां नंबर है कि वाक्य रचना, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, ये तीनों को हम लोग को पढ़ेंगे। फिर आपका नाइन नंबर में है आपका कि नाइन नंबर में है, हाँ, सुरती सम भिन्नार्थक शब्द, ये भी हम लोग पढ़ेंगे। रचना पढ़ना है आपको, फिर आपको पत्र लेखन पढ़ना है। फिर आगे हम लोग देखते हैं पत्र लेखन, फिर यहाँ पे संवाद लेखन, ये भी देखेंगे। निबंधन, निबंध जो निबंध लेखन, अपगठित गद्यांश एवं पद्यांश, ये सभी को हम लोग को पढ़ना है इस हिंदी में, ठीक है। अब हिंदी बी वाले जो हैं, हिंदी बी वाले के लिए हम थोड़ा सा जो धीरे धीरे स्लोली स्लोली हम कैमरा को रोल करते जा रहे हैं और ये अपना स्क्रीन को धीरे धीरे हम बढ़ाएंगे, तो आप इसको ध्यान से देखते जाइएगा, ठीक है, क्योंकि आधा से ज़्यादा अधिकतर हिंदी ये ही रखते हैं, ठीक है। तो हिंदी बी वाले थोड़ा सा आप हम धीरे धीरे देख बढ़ाते जा रहे हैं, आप यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है।
आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर पीडीएफ जो है आपको मिल जाएगा, या फिर हम अपना टेलीग्राम का लिंक जो है वो हम डाल देंगे, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए देखिए धीरे धीरे हम बढ़ा रहे हैं, आप धीरे धीरे आप ये समझने का प्रयास कीजिएगा, वीडियो रोक के थोड़ा देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, ठीक है। ये हिंदी बी जो है उनके लिए ये व्याकरण है, ठीक है। अब अंग्रेजी में आना है, अंग्रेजी के लिए यहाँ पे धीरे धीरे हम कैमरा रोल करते जा रहे हैं अंग्रेजी विषय के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे धीरे धीरे हम बढ़ा रहे हैं, क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो अंग्रेजी में यहाँ पे चैप्टर का नाम लिखा हुआ है इसमें, और यहाँ पे क्या पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, यस या नो करके दिया हुआ है, और किसको नहीं पढ़ना है ये यहाँ पे आपको उल्लेखनीय कर दिया गया है, ठीक है। तो देखिए आप इसको देख सकते हैं, यहाँ से आपका इंग्लिश स्टार्ट है, ठीक है। तो इंग्लिश है, इस चैप्टर को पढ़ना है आपको, ये भी पढ़ेंगे, इसको नहीं पढ़ेंगे हम लोग, ये पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे, ये पढ़ने वाला है हम लोग को पढ़ना है, ज़रूरी भी है, ठीक है। जिसमें एस लिखा हुआ है ना आपका, एस वाले सभी को हम लोगों को पढ़ना है, नो वाले और इस, इस कॉलम में जो लिखा रहेगा इस टॉपिक को, इस चैप्टर को नहीं पढ़ना है। जहाँ भी नो लिखा है इसको नहीं पढ़ेंगे, और इस कॉलम में जो भी चीज़ लिखा हुआ है इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ाते हैं। अगर इस तरह से एक एक करके हम चर्चा करेंगे टाइम ज़्यादा हो जाएगा, थोड़ा आप देख लीजिए, धीरे धीरे रोलिंग करते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। ये मोमेंटम सप्लीमेंट्री रीडर है, उसमें यहाँ पे चैप्टर जो है यहाँ पर आपका देखिए the lost child Mulk Raj Anand जो है, मुल्क राज आनंद, वो उसने लिखा है द लॉस्ट चाइल्ड, इसको पढ़ना है आपको, ठीक है। फिर आपका है the adventure of the top जो रस्किन बॉन्ड, ये स्टोरी को आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। और यहाँ पे फिर है आपका ये जिसमें नो लिखा हुआ है, इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आगे आपका है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको नहीं पढ़ना, आर के लक्ष्मण का ये जो है ये नहीं पढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे ये भी नहीं पढ़ेंगे। फिर आपका ये पढ़ना है जिसमें यस लगा हुआ है और जो इस कॉलम में लिखा रहेगा, बार बार रिपीट कर रहे हैं, ये नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। तो फिर आगे हम लोग बढ़ते जा रहे हैं, देखिए आप तो यहाँ फिर जो लिखा हुआ है ये सब हम लोग देखते जा रहे हैं, ठीक है। फॉर्मल लेटर तो आपको नहीं पढ़ना है, फिर यहाँ पे इनफॉर्मल लेटर पढ़ना है आपको, पैराग्राफ राइटिंग पढ़ना है, ठीक है। और यहाँ पे ग्रामर सेक्शन में देखिए, ग्रामर सेक्शन में है कि टाइम एंड टेंस दिया हुआ है आपका, ये, ये टाइम एंड टेंस पढ़ना है, मॉडल्स पढ़ना है, डिटर्मिनेशन पढ़ना है, एक्टिव पैसिव जो है ये भी पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे clause, preposition and direct indirect आपको नहीं पढ़ना है, ये सब तीनों नहीं पढ़ेंगे हम, ठीक है। फिर आपका आ जाता है संस्कृत। अगर संस्कृत इच्छुक है तो देखिए संस्कृत को आप धीरे धीरे हम बढ़ाते जा रहे हैं, आप इसको देख लीजिएगा और इसको आप समझने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। देखिए धीरे धीरे हम संस्कृत को बढ़ा रहे हैं, क्योंकि संस्कृत तो कंपलसरी नहीं, एडिशनल में लोग रखते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर एडिशनल में रखे हुए हैं तो उनका भी कुछ नॉलेज चाहिए, तो यहाँ पे सिलेबस आपका आ गया है। देखिए जिसमें हाँ लगा हुआ है उस सभी चैप्टर को आपको पढ़ना है, जिसमें नहीं लगा हुआ है या इस कॉलम में लिखा हुआ है ये नहीं पढ़ना है आप लोगों को। तो चलिए बढ़ा रहे हैं, हाँ सभी में हाँ लगा हुआ है और इसमें जो लगा हुआ है ये हटा देना है आपको।
धीरे धीरे हम बढ़ा रहे हैं, आप समझने का प्रयास कीजिए, जिसमें नहीं लगा हुआ है आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। उर्दू वाले, अगर उर्दू वाले हैं तो उर्दू भी हम धीरे धीरे रोलिंग बढ़ा रहे हैं, आप इसको समझने का प्रयास कीजिएगा, लिखा हुआ क्या है उर्दू में आप ये देखिएगा, समझिएगा, ठीक है। धीरे धीरे हम बढ़ा रहे हैं, अब वीडियो को रोक के देख लीजिएगा, या फिर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा आपको, आप वहाँ से डिस्क्रिप्शन से आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। और साथ में बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसके ऊपर आपको सभी चीज़ मिलेगा। अब सिलेबस आ गया उस हिसाब से पढ़ाई भी हम चालू कर देंगे इसके ऊपर। फारसी विषय के लिए है यहाँ पे, ठीक है। देखिए संताली जो है ये सब भाषा है, ये सब जगह रखे हुए हैं, तो ये सब भी यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। खास करके हम जनरल जो यहाँ पे लोग रखते हैं वही भाषा को हमें इधर देखा जाता है, उसी भाषा को हम लोग थोड़ा ज़्यादा चर्चा करेंगे और उसी सब्जेक्ट के ऊपर हम लोग थोड़ा ज़्यादा बात करेंगे, क्योंकि ये सब जो है बहुत कम लोग रखते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। खोरठा विषय है जो है, विषय जो खोरठा है इसको भी आप देख लीजिएगा, हो जो है आप इसको भी देख लीजिएगा। धीरे धीरे हम लोग बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। अब आपका आया गणित। देखिए गणित को समझना बहुत ज़रूरी है जी, गणित को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गणित जो है आपका, गणित में टोटल चीज़ कौन सा चैप्टर पढ़ना है नहीं पढ़ना है उसको यहाँ पे दिया गया है। <clears throat> देखिए अभी तक हम लोग जितना पढ़े थे यहाँ पे हाँ या नहीं लिखा हुआ था, लेकिन इसमें सिर्फ चैप्टर का नाम लिख दिया है। अब क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन जो है, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर एक एंड चार ऑफ एक्सरसाइज 1.1, एक पॉइंट एक का क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर चार आपको नहीं पढ़ना है। फिर है यहाँ पे चैप्टर नंबर जो वन है नंबर सिस्टम, उसका बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। और दूसरा है आपका एक्सरसाइज 1.2 का कंप्लीट टोटल एग्जाम्पल से लेके चैप्टर को ही हटा दिया गया है, आपको इसको नहीं पढ़ना है। फिर यहाँ पे है कि एग्जाम्पल दस और क्वेश्चन नंबर दो पाँच नौ of related exercise number one point three, इसको नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन पढ़ेंगे, थ्री पढ़ेंगे, फोर पढ़ेंगे, सिक्स पढ़ेंगे, सेवन पढ़ेंगे, और ये सबको आपको नहीं पढ़ना है। फिर चार नंबर में है, चार नंबर में आपका दिया हुआ है, ठीक है, कि real number reception of the exercise one point चार रिलेटेड एग्जाम्पल्स, इसको आपको पढ़ना ही नहीं है, एक्सरसाइज चार नहीं पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। फिर यहाँ पे है आपका question number three and four exercise one point five, ठीक है। वन पॉइंट फाइव का क्वेश्चन नंबर तीन और चार नहीं पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर तीन और चार हम लोग नहीं पढ़ेंगे, इसको नहीं पढ़ना है। अब देखिए यहाँ पे आपका दूसरा नंबर है चैप्टर नाम, तो, तो ठीक है, तो इसमें से क्या पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन ऑफ एक्सरसाइज दो पॉइंट वन ये नहीं पढ़ना है आपको। फिर एग्जाम्पल अठारह इक्कीस चौबीस और क्वेश्चन तीन पाँच आठ सोलह of related exercise two point five, इस प्रकार से रिलेटेड अगर है क्वेश्चन, जैसे मैं एग्जाम्पल अठारह इक्कीस और चौबीस और क्वेश्चन नंबर तीन पाँच आठ सोलह अगर एक्सरसाइज दो पॉइंट पाँच इससे मिलता जुलता क्वेश्चन है तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग नहीं पढ़ेंगे क्योंकि एग्जाम में नहीं पूछा जाने वाला है, एग्जाम में नहीं, एग्जाम की दृष्टि से नहीं है इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए चैप्टर नंबर थ्री में क्या पढ़ेंगे, तो चैप्टर नंबर थ्री में ये नहीं पढ़ना आपको, एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन कंप्लीट इसको नहीं पढ़ना है, थ्री पॉइंट वन एक्सरसाइज को पढ़ना ही नहीं है, उसके बाद जो बचता है आपको पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर चार में आपको क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर एक एक्सरसाइज चार पॉइंट एक का नहीं पढ़ना है, जो बचता है आपको पढ़ना है। और फिर यहाँ पे है कि graph of linear equation in two variable exercise इतना, और ये चार पॉइंट तीन इसको नहीं पढ़ेंगे। जो इसमें लिखा हुआ है कि एक्सरसाइज चार पॉइंट तीन में ग्राफ के माध्यम से जो इक्वेशन हम लोग सॉल्व कर रहे थे उसको हम लोग को नहीं पढ़ना है, ठीक है। फिर तीसरा में है कि equation of linear parallel to axis and Y axis exercise चार पॉइंट चार विथ एग्जाम्पल, मतलब कि एक्सरसाइज चार पॉइंट चार और इस एक्सरसाइज से रिलेटेड जितना भी एग्जाम्पल्स है उसको नहीं पढ़ेंगे क्योंकि एग्जाम में ये नहीं पूछा जाने वाला है आपका। तो फिर आपका चैप्टर पाँच जो है यहाँ पे देखिए, चैप्टर पाँच हम लोग देखते हैं। चैप्टर पाँच में है आपका कि इसमें से एक्सरसाइज एग्जाम्पल दो एंड क्वेश्चन नंबर तीन से लेकर सात और इससे रिलेटेड तीन से लेकर देखिए एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल दो और तीन से लेकर सात से मिलता जुलता अगर एक्सरसाइज पाँच पॉइंट एक में मिलता है तो उसको आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। फिर आपका आगे है, आगे देखिए कि इसमें दिया हुआ है कि <clears throat> Euclid की पांचवी अवधारणा के समतुल्य ठीक है रूपांतरण और एक्सरसाइज पाँच पॉइंट दो के एग्जाम्पल इसको नहीं हम लोग पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर छः, सॉरी क्वेश्चन नंबर छः नहीं, चैप्टर नंबर छः जो मेरा है, छः है ना, उसमें क्या पढ़ें और नहीं पढ़ें। तो इस, इस कॉलम में जितना चीज़ लिखा हुआ है ना आपको इधर इधर इसको नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें जो चीज़ लिखा हुआ है इसको हम लोग को नहीं पढ़ना है। तो देखिए आप हम लोग देखेंगे इसमें से देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि चार क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल चार पाँच छः और क्वेश्चन नंबर तीन चार और छः एक्सरसाइज छः पॉइंट दो ये नहीं पढ़ेंगे हम लोग। फिर यहाँ पे है कि एग्जाम्पल आठ इससे रिलेटेड क्वेश्चन नंबर चार और छः एक्सरसाइज छः पॉइंट तीन में जो है इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच चैप्टर सात में है आपका, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच से लेकर आठ एक्सरसाइज सात पॉइंट एक और इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट और एग्जाम्पल इसको भी हम लोग नहीं पढ़ेंगे। फिर आपका है कि क्वेश्चन नंबर छः से लेकर आठ तक एक्सरसाइज सात पॉइंट दो का इसका जो इससे भी रिलेटेड कॉन्सेप्ट है और एग्जाम्पल है इसको हम लोग नहीं पढ़ने वाले हैं। फिर आपका है कि क्वेश्चन नंबर तीन से लेकर पाँच तक एक्सरसाइज सात पॉइंट तीन से इससे रिलेटेड एग्जाम्पल और कॉन्सेप्ट को हम लोग को नहीं पढ़ना है। फिर आपका है यहाँ पे देखिए जो एक्सरसाइज सात पॉइंट चार है इसका एग्जाम्पल और कॉन्सेप्ट को भी हम लोग नहीं पढ़ेंगे।
ठीक है। तो और क्वेश्चन जो बच रहे हैं, जैसे में आप देखे होंगे कि ट्रायंगल में क्वेश्चन नंबर दो है, एक है बच गया, और आगे भी क्वेश्चन होगा, तो ये सब बच रहे हैं, ये सब क्वेश्चन को पढ़ना है। ये सब क्वेश्चन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट और आपका जो ये एग्जाम्पल है उसको नहीं पढ़ना है आपको। चलिए क्वेश्चन आठ हम लोग देखते हैं। आठ में दिया हुआ है कि type and properties of quadrilateral, example चार पाँच और क्वेश्चन नंबर आठ से लेकर बारह से इससे रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन है प्रूफ करने वाले विदाउट प्रूफ, और एक्सरसाइज आठ पॉइंट वन में जितना भी है ये सब आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। आठ पॉइंट दो का एक्सरसाइज रिलेटेड कॉन्सेप्ट और प्रूफ वाले जितना भी क्वेश्चन है इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। फिर आपका नाइन नंबर में जो है कि एरिया ऑफ पैरेलल, ठीक है, पैरेललोग्राम्स, इसमें से एग्जाम्पल दो और चार छः से रिलेटेड एक्सरसाइज नाइन पॉइंट टू का कॉन्सेप्ट, ये सबको हम लोग नहीं चर्चा करेंगे इसमें, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं, और इसमें कुछ दिया हुआ है इसको तो हम लोग देख लेंगे, देख लेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे दस में सर्कल जो है आपका एक्सरसाइज, इसमें से आपका है दस एक्सरसाइज दस पॉइंट दो, दस पॉइंट तीन, दस पॉइंट चार, दस पॉइंट पाँच with related example exploring concept without proof, ये सबको भी नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे ग्यारह में जो है आपका एक्सरसाइज ग्यारह पॉइंट दो विथ एग्जाम्पल, ये सबको नहीं पढ़ेंगे, ग्यारह पॉइंट दो और उसका जितना भी एग्जाम्पल उसको हटा दीजिए आप। फिर बारह में है आपका, आपका बारह चैप्टर में है बारह जो है क्वेश्चन नंबर एक दो तीन और एक्सरसाइज बारह पॉइंट एक, इसको हटा दीजिए आप। एक्सरसाइज बारह पॉइंट दो और जितना भी एग्जाम्पल इसमें है इसको हटा दीजिए आप, ठीक है। फिर आपका है यहाँ दिया हुआ है कि जो तेरह, तेरह नंबर चैप्टर है उसमें से दिया हुआ है आपका कि एग्जाम्पल जो है क्वेश्चन नंबर चार और आठ से रिलेटेड जितना भी एक्सरसाइज तेरह पॉइंट एक है, सॉरी एग्जाम्पल दो और क्वेश्चन नंबर चार से आठ तक जितना भी रिलेटेड तेरह पॉइंट एक में है, इस सभी क्वेश्चन को आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको बार बार रिपीट कर रहे हैं कि इसमें लिखा हुआ जो भी है इसको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए हम लोग देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर चार से ग्यारह तक एक्सरसाइज तेरह पॉइंट दो में नहीं पढ़ेंगे हम लोग। उसके बाद फिर आप देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच से लेकर आठ तक एक्सरसाइज तेरह पॉइंट तीन इसको नहीं पढ़ेंगे हम, ठीक है। फिर आगे देखिए इसमें जो भी लिखा हुआ है इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। इस इधर जितना चीज़ लिखा हुआ है आपको इस वॉल्यूम में ये आपको नहीं पढ़ना है, ठीक। चलिए आप देखते हैं हम लोग विज्ञान में आ गया जो भौतिक है, भौतिकी विज्ञान, इसमें से क्या पढ़ना है कि मोशन, गति, जो गति है, गति में से क्या नहीं पढ़ेंगे, आठ पॉइंट चार गति का ग्राफीय प्रदर्शन नहीं पढ़ेंगे, एक समान वृत्तीय गति ये भी नहीं पढ़ेंगे, ग्राफीय विधि से गति का समीकरण, ये सब पॉइंट को नहीं पढ़ेंगे। उसके बाद जो बच जाता है उसको हम लोग चर्चा करेंगे। फिर एक्सरसाइज यहाँ पे नौ जो है, यहाँ पे बल तथा गति के नियम, इसमें से हम लोगों को संवेग संरक्षण नहीं पढ़ना है, ठीक है।
फिर आपको यहाँ पे आगे मिल जाएगा आपको कि देखिए आपका है गुरुत्वाकर्षण। गुरुत्वाकर्षण में ये सब नहीं पढ़ेंगे, ये तीनों टॉपिक को नहीं पढ़ना है। ग्यारह में फिर आपका ये नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। बारह में फिर आप ये नहीं पढ़ने वाले हैं, इसमें जो लिखा हुआ मानव कर्ण का संरचना, पराध्वनि के अनुपयोग, ध्वनि का परावर्तन, ये सब सभी पॉइंट को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आगे देखिए हम लोग बायोलॉजी जो मेरा केमिस्ट्री है, इसको मैं क्या पढ़ना नहीं पढ़ना है, तो देखिए बायोलॉजी और केमिस्ट्री में इस चैप्टर को सेलेक्टेड किया गया, इसको पढ़ना भी है, इसको डिलीट कर दिया, मतलब इसको नहीं पढ़ना है, इसको सेलेक्ट किया है, जो सेलेक्ट वाले हैं ये सब सभी को पढ़ेंगे, जो डिलीट वाले हैं इसको नहीं पढ़ेंगे। इसमें से कुछ लिखा हुआ मोल संकल्पन, ये आपको नहीं पढ़ना है, इसमें लिखा हुआ बात, ठीक है। फिर आपका यहाँ पे जो सेलेक्ट वाले हैं, हम बीमार क्यों होते हैं ये पढ़ेंगे, प्राकृतिक संपदा ये भी पढ़ेंगे, और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि खाद्य संसाधनों का सुरक्षा, ये नहीं पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। फिर आगे हम लोग देखेंगे कि ये आपका खत्म हो गया चैप्टर नंबर, ठीक, सॉरी ये खत्म हो गया आपका साइंस। अब हम लोग आगे इतिहास पे। इतिहास में देखिए अध्याय एक जो फ्रांसीसी क्रांति है, इसमें से उप विषय एक अठारहवीं सदी में, ये सब जिसमें जो लिखा हुआ है ये हम लोग पढ़ेंगे, इसमें जो लिखा हुआ है इसको हटा दीजिए, ठीक है। फिर आगे आपका आ जाता है दो, इसमें लिखा हुआ इसको पढ़ेंगे, इसमें जो नहीं लिखा हुआ इसको नहीं पढ़ेंगे, इसमें ये पढ़ेंगे ये नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आपका चैप्टर तीन में ये सभी को हम लोग को पढ़ना है और इसको नहीं पढ़ना है। फिर आप आगे बढ़ते जाएंगे धीरे धीरे तो आप चार में पाएंगे कि पढ़ना ही नहीं है चार चैप्टर को, संपूर्ण पाठ को विलोपन हटा दिया गया है। फिर यहाँ पे देखिए इसको भी आधुनिक विश्वास में चारवाहा ये भी हटा दिया है, ठीक है। फिर आगे आप जब बढ़ेंगे तो पाएंगे कि इसमें दो चैप्टर हट गया। फिर आगे देखिए यहाँ पे नागरिक शास्त्र में क्या करना है कि नागरिक शास्त्र को पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में अधिक मात्रा में पूछा जा सकता है, क्योंकि इसमें जो है आपका सभी क्वेश्चन सभी टॉपिक को कवर किया गया है, ठीक है। या फिर आप इसमें से देख सकते हैं कि लोकतंत्र क्या है, लोकतंत्र की विशेषताएं, लोकतंत्र की, लोकतंत्र ही क्यों, लोकतंत्र का वृहत अर्थ, ये सभी चीज़ को हम लोग पढ़ेंगे। चैप्टर दो में संविधान का निर्माण जो है ना, इसमें से हम लोगों को सिर्फ एक ये नहीं पढ़ना है कि दक्षिण अफ्रीका में लोकतंत्र संविधान, उसके बाद जो टॉपिक पढ़ेंगे इसमें लिखा हुआ है आपका, इस कॉलम में लिखा हुआ, ठीक है, जहाँ पे हम टिक लगा रहे हैं यहाँ पे आप देख पाएंगे। चार और तीन में पढ़ना ही नहीं है, संपूर्ण पाठ को हटा दिया है। तीन चैप्टर चुनावी राजनीति जो है, राजनीति, इसको हटा दीजिए। फिर आपका यहाँ पे दिया हुआ है चार नंबर, चार नंबर को हम लोग को पढ़ना है, सभी चैप्टर को ही पढ़ेंगे हम लोग चार में, जितना भी टॉपिक है सबको चर्चा करना है। फिर पाँच जो है, पाँच में देखिए, पाँच में आपका ये पढ़ेंगे, जो इसमें लिखा हुआ है इसको नहीं पढ़ेंगे, जिसको हम घेर दिए हैं अभी, इसको पढ़ना ही नहीं है आपको। इस टॉपिक अगर देख रहे हैं तो उसको ब्रेक लगा दिए, क्योंकि एग्जाम के हम लोग को बहुत जोरों शोरों से तैयारी करना है, क्योंकि समय कम है और विषय ज़्यादा।
चलिए तो आगे बढ़िए, हम लोग देखते हैं अब भूगोल, भूगोल, ठीक है। तो भूगोल हम लोग देखेंगे तो भूगोल में इस चैप्टर को पढ़ेंगे लेकिन ये नहीं पढ़ेंगे। भारत के पड़ोसी देशों को पढ़ना ही नहीं है। भारत का भौतिक स्वरूप तो पढ़ना है लेकिन इसमें जो लिखा हुआ है इसको ही नहीं पढ़ना है। हिमाचल पर्वत श्रृंखला, उत्तर उत्तरी मैदान, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान, द्वीप समूह, ये सबको पढ़ना ही नहीं है। इसको तो पढ़ेंगे लेकिन इसमें जो नदियाँ हैं ना, ये जो इसमें चीज़ लिखा हुआ है इसको नहीं पढ़ना है, ये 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 नहीं पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो चैप्टर तीन था ये। चैप्टर चार हम लोग देखते हैं। चैप्टर चार जो है आपका, चैप्टर चार में से पढ़ना तो जरूर है लेकिन ये सब पॉइंट को नहीं पढ़ेंगे। पढ़ना तो पाँच जरूर है लेकिन इस पॉइंट को नहीं पढ़ेंगे। इसमें पढ़ना तो जरूर है लेकिन इस पॉइंट को नहीं पढ़ेंगे। मतलब कि कुल मिलाकर बात ये हुआ कि इस कॉलम में जो लिखा हुआ है इसमें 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 पढ़ना नहीं है, पढ़ना नहीं है, पढ़ना नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं विषय अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र है उसको हम लोग अर्थशास्त्र को देखते हैं। अर्थशास्त्र में हम चर्चा करते हैं कि देखिए यहाँ पे अर्थशास्त्र में क्या पढ़ना नहीं पढ़ना है। पालमपुर की कहानी, पालमपुर की कहानी जो है आपका, पालमपुर की कहानी में आप इस टॉपिक को पालमपुर के किसानों में भूमि किस प्रकार वितरित है ये नहीं पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? भूमि स्थिर है, क्या उसी भूमि से अधिक पैदावार करने का कोई तरीका है, या फिर और पॉइंट है जो यहाँ पे लिखा हुआ है दर्शाया गया, इस सभी पॉइंट को हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है और मॉडल पेपर आएगा तो उसमें साफ पता चलेगा किस चैप्टर से क्वेश्चन उठाया गया है। तो आप मॉडल पेपर का इंतजार भी बहुत ज़्यादा दिन बचा हुआ नहीं, इंतजार वो भी खत्म होने वाला है क्योंकि बहुत जल्द आएगा और आप लोगों के बीच में सबसे पहले हम पहुंचाने वाले हैं, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पे जुड़ जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके ऊपर आपको क्लास नाइन्थ, टेंथ और एट ये सब सभी का वीडियो आने वाला है सब्जेक्ट वाइज, और एग्जाम के दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर, चैप्टर नंबर दो। चैप्टर दो में से ये सभी को पढ़ेंगे, इसको नहीं पढ़ेंगे। तीन में ये पढ़ेंगे, इसको नहीं पढ़ेंगे। ये इस चैप्टर को हटा दिया है, चार चैप्टर ही बंद है, चार टिक लगा लीजिए, चैप्टर चार पढ़ना ही नहीं है आपको। फिर आपको आगे देखिए, आगे दिया हुआ है आपका वेकेशनल एजुकेशन, तो ये सब हम लोग को देखना ही नहीं है क्योंकि हम लोग पढ़ेंगे ही नहीं ये सब, ठीक है। तो आपका ये समाप्त हुआ, आपका ये जो सिलेबस था इसको हमने जिस तरीके से भी किया। अगर आप समझ में आया होगा तो कमेंट में लिखिए समझ में आया सर। अगर कमेंट समझ में नहीं आया तो आप दोबारा वीडियो देखिए, या फिर नहीं समझ में आया तो आपसे हम क्षमा चाहेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो आपसे काइंडली रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, ठीक है। और इसके ऊपर सब चीज़, सभी चीज़ का वीडियो नोटिफिकेशन।